Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं स्पेशल गर्ल्स और लेडीज़ के लिए एक बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन देखने में जितना सुंदर है उतना ही बनाने में बहुत आसान है। इस डिज़ाइन को आप गर्ल्स लेडीज़ के किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। गर्ल्स लेडीज़ के सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को आप एज ए बॉर्डर भी अप्लाई कर सकती हैं और ऑल प्रोजेक्ट पर भी इसे डाल सकती हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको तेरह के मल्टीपल फंदे लेकर दो फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। तेरह के मल्टीपल देखिए, तेरह फंदे गिन लीजिए, फिर से तेरह, फिर से तेरह, फिर से तेरह, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके दो फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है और चार सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। इस डिज़ाइन को आप किसी भी तरह की ऊन में और किसी भी कलर में बना सकती हैं। सभी तरह की ऊन में और सभी कलर्स में ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ये ओसवाल कंपनी की तीन तार वाली ऊन ली है और इसमें मैंने ये नौ नंबर की सिलाई यूज की है। ये मैं एक मीडियम साइज का cardigan बनाऊंगी, तो इसमें मैंने यहाँ पर 106 फंदे लिए हैं, तेरह के मल्टीपल करके, और इसमें दो फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं। तो चलिए अब इस डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने लिए हैं 28 फंदे, तेरह के मल्टीपल करके, और इसमें मैंने दो फंदे एक्स्ट्रा डाल लिए हैं। नौ नंबर की ये सिलाई है क्योंकि ये थोड़ी सी मोटे वाली ऊन है, तो सिलाई आप अपनी ऊन के अनुसार यूज कीजिएगा। अगर इस तरह से थोड़ी मोटी ऊन हो या तीन तार वाली हो तो नौ नंबर की सिलाई ले लीजिए, और इस तरह से जो नॉर्मल थोड़ी सी पतली ऊन होती है उसमें आप दस नंबर की सिलाई यूज कीजिए। तो फंदे डालने के बाद आप इसमें एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से ज़रूर बना लीजिए। उसके बाद इस डिज़ाइन को बनाना शुरू कीजिए। तो डिज़ाइन की अब ये पहली सिलाई है और सीधी साइड है, तो ध्यान दीजिएगा। पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या बनाइए। अब यहाँ से हमारा ये डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बना लीजिए, धागा अपनी तरफ ले आइए, इस तरह से लपेट कर एक जाली डाल देंगे और अब हम चार फंदे उल्टे बनाएंगे। देखिए एक, दो, तीन और ये चार। अब यहाँ बीच में तीन फंदे का एक करेंगे, एक, दो और ये तीन। तीन फंदे एक साथ लेंगे और तीन का एक फंदा उल्टा बना देंगे। तो तीन का एक करने से यहाँ दो फंदे कम हो गए हैं, तो जाली से एक फंदा हमारा यहाँ बढ़ गया है। फिर से चार फंदे उल्टे बनाएंगे। देखिए एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ रहे और दो फंदे अब हम सीधे बनाएंगे। देखिए एक और ये दो। तो देखिए एक फंदा जाली से यहाँ बढ़ गया है। ये स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमने ये तेरह फंदे का डिजाइन बनाया है। इसी डिजाइन को आप बार बार रिपीट करते जाएंगे। आपके जितने भी फंदे हों इसको जब बार बार रिपीट करेंगे तो इस तरह से आपके ये अलग अलग पार्ट बनते चले जाएंगे। तो देखिए नेक्स्ट बार कैसे करना है। तेरह फंदे का डिजाइन बनाने के बाद फिर से धागा अपनी तरफ ले आएंगे, लपेट कर एक जाली डाल देंगे, फिर चार फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर तीन फंदे का एक करेंगे, एक, दो और ये तीन फंदे एक साथ लेंगे और तीन का एक फंदा यहाँ उल्टा बना देंगे। तो देखिए जाली से एक फंदा हमने यहाँ बढ़ा दिया है, बीच में दो फंदे हमने कम किए हैं। तो चार फंदे अब उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। अब आगे आपके जितने भी फंदे होंगे धागा अपनी तरफ रहेगा और दो फंदे आपने सीधे बना देने हैं। लेकिन जब आप लास्ट में जाएंगी तो इस तरह से चार उल्टे बनाने के बाद आपके दो फंदे बचेंगे, धागा अपनी तरफ रहे, इसमें से इस एक फंदे को सीधा बना दीजिए। आपका मन करे तो एस्टिच को भी सीधा बुन सकती हैं, लेकिन अगर हम दोनों साइड से एस्टिच को उल्टा उल्टा बुन लेते हैं तो इसकी ये जो किनारी होती हैं बिल्कुल सीधी रहती हैं, ये अंदर की तरफ मुड़ती नहीं है। तो पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई है। अब आज ये इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर, उल्टी साइड की सारी सिलाइयाँ इस डिजाइन में उल्टी ही बनेंगी। तो धागा अपनी तरफ कीजिए और पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर दीजिए। ये डिजाइन बनाने में बहुत ही आसान है, न्यू बिगनर्स भी इस डिजाइन को आसानी से बना सकती हैं। अब इसे उल्टा बुनते हुए मैं कंप्लीट कर देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब आज ये इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई को अब आप ध्यान से देखिएगा कि कैसे बनाना है। पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा ये सीधा बना देंगे। अब यहाँ से हमें डिजाइन शुरू करना है, तो धागे को अपनी तरफ कीजिए और चार फंदे अब सीधे बनाइए। देखिए एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक, दो और ये तीन। इन तीन फंदे का यहाँ एक फंदा उल्टा बना देंगे। फिर से धागे को पीछे ले जाएंगे और चार फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ़ करेंगे और दो फंदे सीधे बना देंगे, एक और ये दो। तो ये देख लीजिए, एक फंदा जाली से हमने यहाँ पर बढ़ाया है और एक हमने यहाँ पर बढ़ा दिया। बीच में तीन का एक किया तो दो फंदे कम हो गए। जितने फंदे हैं हमारे उतने ही वापस हो गए हैं, क्योंकि जितने जाली से बढ़ते हैं उतने ही बीच में कम हो जाते हैं। अब ये वाले स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर यहाँ तक जो डिजाइन बनाया इसी को आगे आगे रिपीट करते जाना है। धागा अपनी तरफ़ ले आएँगे, चार फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागे को अपनी तरफ़ करेंगे, एक, दो और ये तीन। इन तीन फंदे को एक साथ लेंगे और तीन का एक फंदा उल्टा बना देंगे। धागे को पीछे ले जाएँगे और चार फंदे सीधे बना देंगे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ़ ले आएँगे, लास्ट में आपके दो फंदे होंगे, इसमें से एक को सीधा बना दीजिए, स्टिच को उल्टा बुन दीजिएगा। तो ये देखिए, बीच में तीन का एक किया तो एक जाली से यहाँ बढ़ा दिया और एक हमने यहाँ बढ़ा दिया। तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाइए इसकी चौथी सिलाई और उल्टी साइड पर। धागा अपनी तरफ़ कीजिए और इस पूरी सिलाई को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड, चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। यही चार चार सिलाइयाँ इसमें बार बार रिपीट करते जाना है। तो चलिए नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग आपको एक बार फिर से बता देती हूँ ताकि आगे इस डिजाइन को रिपीट करने में आपको कोई दिक्कत ना हो। तो पहला फंदा स्टिच है, इसको उतारिए या उल्टा बनाइए। अब धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बना देंगे। अब यहाँ से हमें डिजाइन शुरू करना है। तो पहले धागे को अपनी तरफ लेकर आएँगे, फिर लपेट कर इस तरह से एक जाली डाल देंगे। अब चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। अब यहाँ बीच में तीन फंदे का एक करेंगे, एक, दो और ये तीन। इन तीनों फंदे को एक साथ ऐसे लेंगे और तीन का एक फंदा उल्टा बना देंगे। फिर से धागा पीछे ले जाएँगे और चार फंदे उल्टे बनाएँगे, क्योंकि हमने एक बार उल्टी लाइन बनानी है, एक बार सीधी बनानी है। बस इसमें यही डिजाइन बनाते जाना है। तीन का एक करने के बाद हम धागे को अपनी तरफ ही रखेंगे और चार उल्टे बना देंगे, एक, दो, तीन और ये चार। अब हमें यहाँ जाली से फंदा बढ़ाना है, तो धागा अपनी तरफ रहे और ये दो फंदे यहाँ सीधे बना देंगे। तो ये देखिए, एक फंदा जाली से हमने यहाँ बढ़ा दिया, बीच में तीन का एक किया तो एक जाली से यहाँ बढ़ गया। तो यहाँ से यहाँ तक जो डिजाइन बनाया इसी को अब आगे आगे रिपीट करना है। धागा अपनी तरफ ले आएँगे, लपेट कर एक जाली डाल देंगे और चार फंदे उल्टे बनाएँगे, एक, दो, तीन, चार। यहाँ तीन का एक करेंगे, एक, दो और ये तीन। तीनों फंदे एक साथ सिलाई पर लेंगे और तीन का एक फंदा उल्टा बना देंगे। फिर से चार फंदे उल्टे बनाएँगे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ़ रहे, लास्ट में दो फंदे हैं, इसमें से एक सीधा बना देंगे और स्टिच को उल्टा बुन देंगे। नेक्स्ट बार की मैंने पहली सिलाई इसमें कंप्लीट कर दी है, दूसरी सिलाई उल्टी साइड से पूरी उल्टी बनेगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट बार की मैंने इसमें दो सिलाइयाँ कंप्लीट कर दी हैं। तो चलिए इसकी नेक्स्ट दो सिलाइयाँ सीधी वाली और बनाकर दिखा देती हूँ ताकि आपको ये चार चार सिलाइयाँ बार बार रिपीट करने में आसानी हो जाए। तो ये देखिए नेक्स्ट बार की जो हमने स्टार्टिंग की है उसकी तीसरी सिलाई है। पहला फंदा स्टिच है, इसको उतारिए या बनाइए, धागा पीछे कीजिए, एक फंदा सीधा बनाइए। अब यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो धागा अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो, तीन और ये चार। चार सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ कीजिए, एक, दो और ये तीन। इन तीन फंदे का यहाँ पर एक फंदा बना दीजिए। फिर धागे को वापस पीछे करेंगे और चार फंदे यहाँ सीधे बनाएँगे, एक, दो, तीन और ये चार। ये यहाँ से यहाँ तक ये एक डिजाइन कंप्लीट हो गया है। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे सीधे बनाएँगे। देखिए एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ ले आएँगे और तीन फंदे का यहाँ एक फंदा बना देंगे। तो तीन का एक करने से यहाँ दो फंदे कम होते हैं, तो एक जाली से हमारा यहाँ बढ़ गया। फिर धागा पीछे करेंगे और चार फंदे यहाँ सीधे बना देंगे। ये देखिए चार सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ ले आएँगे। लास्ट में आपके दो फंदे बचेंगे, एक सीधा बना देंगे तो जाली से फंदा बढ़ गया और एस स्टिच को उल्टा बुन देंगे। तो नेक्स्ट बार की जो हमने स्टार्टिंग की है उसकी तीसरी सिलाई कंप्लीट हो गई है। चौथी सिलाई उल्टी साइड से आप इसकी पूरी उल्टी उल्टी बनाकर कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट बार की भी मैंने ये चार सिलाइयाँ आपको बनाकर दिखा दी हैं। तो मैंने दो बार चार चार सिलाइयाँ कंप्लीट की हैं। तो इन्हीं चार चार सिलाइयों को आप बार बार रिपीट करते जाइए तो इस तरह से आपका ये बहुत ही शानदार डिजाइन बनता चला जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.